साथियो, जल संरक्षण की ऐसी ही चर्चाओं के बीच मुझे गुजरात के Amreli में हुए Jal Utsav का भी पता चला। गुजरात में बारह मास बहने वाली नदियों का भी अभाव है, इसलिए लोगों को ज्यादातर बारिश के पानी पर ही निर्भर रहना पड़ता है। पिछले 20-25 साल में सरकार और सामाजिक संगठनों के प्रयास के बाद वहाँ की स्थिति में बदलाव जरूर आया है और इसलिए वहाँ Jal Utsav की बड़ी भूमिका है। Amreli में हुए Jal Utsav के दौरान जल संरक्षण और झीलों के संरक्षण को लेकर लोगों में जागरूकता बढ़ाई गई। इसमें वाटर स्पोर्ट्स को भी बढ़ावा दिया गया, वाटर सिक्यूरिटी के जानकारों के साथ मंथन भी किया गया। कार्यक्रम में शामिल लोगों को तिरंगे वाला वाटर फाउंटेन बहुत पसंद आया। इस Jal Utsav का आयोजन सूरत के डायमंड बिजनेस में नाम कमाने वाले सवजीभाई धोलकिया के फाउंडेशन ने किया। मैं इसमें शामिल प्रत्येक व्यक्ति को बधाई देता हूँ। जल संरक्षण के लिए ऐसे ही काम करने की शुभकामनाएँ देता हूँ।